हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जरूर देख लेना। Paytm के क्वार्टर टू के रिजल्ट आ चुके हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and free stock market classes इस चैनल को भी जरूर विजिट करना। इस चैनल के ऊपर आज के दिन जो स्ट्रैटेजी सिखाई है उसको ज़रूर सीख लेना। मार्केट क्रैश में इस स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करके आप लोग मल्टी बैगर स्टॉक आइडेंटिफाई कर सकते हो जो आपको कमाल के रिटर्न्स दे सकते हैं। तो कैसी है स्ट्रैटेजी, तो लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, ज़रूर उसको स्टडी अच्छी तरीके से कर लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले एक और आईपीओ के बारे में। यस, आईपीओ की बारिश बिल्कुल भी नहीं रुक रही है, लगातार आईपीओ के ऊपर आईपीओ आते ही चले जा रहे हैं एंड देखा गया तो एक और अच्छा आईपीओ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अच्छा आईपीओ मतलब यस, इस आईपीओ की अगर मैं बात करूँ, इस आईपीओ मतलब ये देखिए नाम आप लोग देख सकते हैं Tega Industries. अगर इस आईपीओ देखिए आईपीओ की अगर हम लोग बात करते हैं तो दो ही एक्टिविटीज़ होती है, एक होता है लॉन्ग टर्म और दूसरा होता है लिस्टिंग गेन। फिलहाल हम लोग क्या करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए ब्लाइंडली तो निवेश नहीं करते हैं, राइट। कंपनी एक बार लिस्ट होने दो, उसके बाद उसके परफॉर्मेंस देखेंगे, क्योंकि बहुत बार ऐसा देखा गया कंपनी लिस्ट करने से पहले अच्छे परफॉर्मेंस वाले रिजल्ट भी पेश किए जाते हैं। सो हम लोगों का फोकस जो होता है फिलहाल तो लिस्टिंग गेन के लिए रहता है, बहुत सारे लोगों का भी उसी से रिलेटेड फिलहाल के माहौल के हिसाब से तो होना चाहिए। एंड लिस्टिंग गेन के लिए क्या चाहिए, grey market premium. No doubt सिर्फ GREY MARKET PREMIUM देख के निवेश करना एक बहुत ही गलत टेक्निक है, बट आप लोगों ने देखा है फिलहाल यही चीज़ें हम लोगों को फिलहाल के बाजार में वर्क होते हुए देखने को मिल रही है। लगातार इस कंपनी का GREY MARKET PREMIUM बढ़ते जा रहा है एंड अगर ये GREY MARKET PREMIUM ऐसे ही बढ़ते रहा तो ये भी आईपीओ शायद से डबल रिटर्न्स दे सकता है। मतलब डबल रिटर्न मतलब हंड्रेड परसेंट का रिटर्न्स की हम लोग बात कर रहे हैं। सो, पहले जान लेते कंपनी करती क्या, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन। तो सबसे पहले 1976 पे ये कंपनी स्टार्ट हो चुकी थी, जो कि लीडर है manufacturer and distributor of a specialise critical and recurring consumable की अगर हम लोग बात करें, जो प्रोडक्ट्स रहते हैं, राइट, जो माइनिंग में हम लोगों को चीज़ें यूज़ इस्तेमाल होते हुए देखने को मिलती है, उससे रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज़ है उनमें इस कंपनी का योगदान हम लोग को देखने को मिलता है। कंपनी का प्रेजेंस ग्लोबल लेवल पे बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। एंड ग्लोबली भी अगर हम लोग बात करें, ये जो Tega Industries है सेकेंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है of polymer based mills liner. ये किसके हिसाब से हम लोग कह रहे हैं, जो रेवेन्यू का परफॉर्मेंस रहता है ट्वेंटी ट्वेंटी का, उसके हिसाब से बात यहाँ पे बताई है। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी का जो पोर्टफोलियो वो, वो भी हम लोग को बहुत बड़ा यहाँ पे देखने को मिलता है एंड अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे वो ऑफर करते हैं। जैसे कि अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, आप लोग यहाँ पे पढ़ सकते हैं, एब्रेशन है, उसी के साथ साथ एंड वियर रेसिस्टेंट रबर्स है, स्टील है, सिरेमिक बेस्ड लीनिंग कंपोनेंट्स है, उसी के साथ साथ जो अलग-अलग डिफरेंट स्टेजेस के ऊपर जो माइनिंग रहता है, मिनरल प्रोसेसिंग की बात करें, स्क्रीनिंग की बात करें, ग्राइंडिंग की बात करें, अलग-अलग जो मटेरियल्स यहाँ पे रखते हैं अलग-अलग स्टेजेस के ऊपर, वो सारी चीज़ें ये कंपनी प्रोवाइड करने का काम उनके कस्टमर को यहाँ पे करती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग कंपनी के प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की अगर हम लोग बात करें तो लगभग लगभग पचपन, यस दोस्तों, more than fifty five mineral processing and material handling products का हम लोग को यहाँ पे अच्छा पोर्टफोलियो भी इनका देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो नेक्स्ट अगर बात करें तो कंपनी के टोटल कुल मिला के कितने छः मैन्युफैक्चरिंग साइट्स है, जिसमें से तीन इंडिया में है।
एक है गुजरात में एंड दो है वेस्ट बंगाल में। एंड अगर आउटसाइड द इंडिया की बात करें हम लोग यहाँ पे मेजर माइनिंग हब्स की बात करें तो एक है चिली में, एक है साउथ अफ्रीका में एंड एक है ऑस्ट्रेलिया में। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हम लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे कंपनी से रिलेटेड और भी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जानने की कोशिश करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो the company has a 18 global and 14 domestic sale office, जो जिनका लोकेशन उनके जो की कस्टमर है उन्हीं के आसपास हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। एंड कंपनी Tega Industries की अगर हम लोग बात करें तो आगे और बड़े एक्सपांशन की भी यहाँ पे प्लानिंग यहाँ पे कर रही है, जिसमें North America, South America, Australia, उसी के साथ साथ साउथ अफ्रीका का भी यहाँ पे प्लानिंग वो लेकर आगे चल रहे हैं। सो कंपनी एक्सपांशन की यहाँ पे फिलहाल बात यहाँ पे कर रही है, ठीक है। अभी आ जाते हैं कंपनी का ये जो बिजनेस है वो बाकी बिजनेसेस से हटकर कैसे नजर आता है। कॉम्पिटिटिव स्ट्रेंथ की अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हैं one of the world's largest producer of a polymer based mill liner. मतलब जो भी चीज़ आप लोग दुनिया में कोई भी ऐसी चीज़ बनाते हो जिसमें आप लोग लीडर हो तो उसका एडवांटेज आपको ज़रूर मिलता है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें आर एन डी की, अगर हम बात करें मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज़ की बात करें यहाँ पे, तो वो भी बहुत ही अच्छा खासा देखने को मिल रहा है। मेजर चीज़ अगर कोई है तो ग्लोबल प्रेजेंस, उनके जो कस्टमर बेस भी हम लोग को देखने को मिलता है वो भी वहाँ से हम लोग को देखने को मिलता है। उसी के साथ साथ मार्केट ग्रोथ, ऑपरेशनल एफिशिएंसी की बात करें तो वो भी कंसिस्टेंट है एंड मैनेजमेंट भी एक्सपीरियंस है एंड टीम मेंबर्स भी अच्छे हैं। ये सारी बातें उन्होंने यहाँ पे बताई है। अभी आ जाते हैं प्रमोटर्स की ओर, जो कि आप लोग देख सकते हैं फैमिली टाइप ग्रुप वाला प्रमोटर हम लोग को नजर आ रहा है, राइट। नेक्स्ट अभी हम लोग बात करेंगे यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ को ही कवर करेंगे एंड वो है फाइनेंशियल रिजल्ट। यस, अभी तक कंपनी का परफॉर्मेंस किस तरह रुपीज इन मिलियंस है, तो अभी आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या क्या चीज़ें रहती है, total asset, then revenue and then N P A T. So पहले वाला जो ये वाला इग्नोर कर देना, ये 12 मंथ का डेटा है, ये भी 12 मंथ का है एंड ये भी 12 मंथ का। ये वाला जो डेटा है सिर्फ 3 मंथ का है, इसीलिए इसको कंपेयर मत करना, गलत इन्फॉर्मेशन जाएगा। सो 2019 की बात करें, देन 20 की बात करें, 21 की बात करें, सो टोटल असेट्स में तो अच्छा खासा इजाफा देखने को मिल रहा है, ठीक है। देन रेवेन्यू की बात करें, वो भी हम लोग को यहाँ पे साल भर साल बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है एंड कंपनी का एन पी ए टी भी हम लोग को बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो ज़रूर आप इस कंपनी को यहाँ पे लिस्ट होने के बाद भी इनके ऊपर फोकस यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे बना के रख सकते हो। फिलहाल तो कंपनी का परफॉर्मेंस प्रीवियस 3 इयर्स के डेटा के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही अच्छा खासा देखने को फिलहाल तो यहाँ पे मिल रहा है। सो उसके ऊपर भी आप लोगों का फोकस होना चाहिए। बट नो डाउट हम लोगों ने ब्लाइंडली यहाँ पे किसी भी कंपनी को as a long term consider फिलहाल तो करना नहीं, क्योंकि लिस्ट होने के बाद हमारे सामने बहुत सारे अलग-अलग डिटेल्स सामने आ जाते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो कंपनी या आईपीओ क्यों लेकर यहाँ पे आ रही है, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। कंपनी की अगर मैं बात करूँ लिस्टिंग बेनिफिट्स, आप लोग ऐसा भी बोल सकते हो। लिस्टिंग बेनिफिट मतलब हम लोग ज़रूर कह सकते हैं यहाँ पे हम लोग को ऑफर फॉर सेल बहुत ही तगड़ा देखने को भी मिल सकता है। ठीक है दोस्तों, अभी आ जाते हैं डेट्स के ऊपर। तो 1 दिसंबर को ओपन होगा, 3 दिसंबर को क्लोज हो जाएगा। बुक बिल्डिंग है, मतलब 2 प्राइस बैंड मिलेंगे, 443, 453, ये कोई मायने नहीं रखता है। कोटा प्राइस के ऊपर हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे। 10 का फेस वैल्यू, फ्यूचर में स्प्लिट का उम्मीदें रख सकते हो। 33 का लॉट है एक शेयर की, अगर हम लोग एक लॉट की बात करें तो 33 शेयर्स क्वांटिटीज मिलेंगे। N S C B S E दोनों के ऊपर जाएगा। इशू साइज है Two three crore. And bad news ये है कि पूरा का पूरा दोस्तों ऑफर फॉर सेल ही है, मतलब कंपनी के पॉकेट में तो कुछ यहाँ पे जाने वाला ही नहीं। इसलिए तो ऑब्जेक्टिव्स में आप लोगों ने देखा होगा कुछ ये बात यहाँ पे बोल ही नहीं सकते। ठीक है, ये एक नेगेटिव साइन है, हम लोग यहाँ पे ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं। जो भी पैसा यहाँ पे जाने वाला है वो पूरा का पूरा प्रमोटर एग्जिस्टिंग जो शेयर होल्डर्स थे उनके पॉकेट में जाने वाला है, कंपनी को एक रुपया भी यहाँ पे जाने वाला नहीं है, जो कि एक नेगेटिव पॉइंट ज़रूर है। नेक्स्ट अगर बात करें टाइम टेबल थोड़ा सा देख लेते हैं। एक तारीख को ओपन हो जाएगा, तीन तारीख को क्लोज, आठ तारीख को अलॉटमेंट, देन नौ दिसंबर की बात करें तो आप लोगों को रिफंड हो जाएगा। रिफंड के लिए थोड़ा ऊपर नीचे चीज़ें चलती रहती हैं। देन दस तारीख को शेयर्स आपके डीमैट अकाउंट में क्रेडिट एंड लिस्टिंग की बात करें तो तेरह तारीख को एक और कंपनी बाजार में यहाँ पे जुड़ जाएगी। सो नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो लॉट साइज़ के हिसाब से रिटेल कैटेगरी में अगर आपको रहना है तो एक लॉट आप लोग देख सकते हैं thirty three shares fourteen thousand nine forty nine, तेरह अप्लाई करोगे तो रिटेल कैटेगरी में ही रहोगे, one ninety four, three three seven. Sir अगर मैं रिटेल कैटेगरी से हटकर एच एन ए में ट्राई करने जाता हूँ, दो लाख को क्रॉस करता हूँ तो क्या मुझे पक्का मिलेगा? ऐसा नहीं है दोस्तों, एच एन ए के रूल अलग होते हैं, वो मल्टीपल्स में रूल रहते हैं। ऐसे बहुत सारे लोगों को लगता है कि वो दो लाख के ऊपर लगाएंगे, दो ढाई लाख के लगाएंगे तो उनको पक्का ना पक्का मिल ही जाएगा। सो उनका प्रोसेस अलग होता है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें रिटेल कैटेगरी में जो प्रोसेस होता है वो अलग होता है। रिटेल इसमें जो रहता है वो लॉटरी सिस्टम रहता है, वहाँ पे वैसे नहीं, वो मल्टीपल्स में चुने जाते हैं। एंड उतना अगर आप अप्लाई भी करते हो उसके लिए बहुत ज़्यादा पूंजी लगती है तो आपको पक्का वहाँ पे एक लॉट भी मिल जाता है। सो नेक्स्ट अगर बात करें यहाँ पे तो प्रमोटर होल्डिंग कितनी है, 85 है। इस आईपीओ के आने के बाद उनकी प्रमोटर होल्डिंग कितनी हो जाएगी, 79.17। मतलब आने वाले तीन साल में हम लोग कह सकते हैं कि प्रमोटर को और भी अपनी हिस्सेदारी वहाँ पे क्या करनी पड़ेगी, बेचनी पड़ने वाली है 75-25 का रेशियो कंप्लीट करने के लिए। सो ठीक है दोस्तों, जितनी भी इंफॉर्मेशन थी वो तो हम लोगों ने देख लिया। अभी आ जाते हैं इंपॉर्टेंट मुद्दे की ओर। कंपनी का प्राइस कितना है और 453 पकड़ लेते हैं। एंड अभी फिलहाल कंपनी का GREY MARKET PREMIUM क्या है वो देख लेते हैं। कल के दिन की बात करें दोस्तों तो 250 के करीब हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा था। एंड आज के दिन की बात करें ट्वेंटी सेवेंथ नवंबर TEGA INDUSTRIES की GREY MARKET PREMIUM की बात करें दोपहर के एक बजे के हिसाब से वो है 320 रुपया। 320 रुपया को अगर आप लोग यहाँ पे कैलकुलेट करोगे कितना करना है, 320 उसके ऊपर और दो जीरो जोड़ने हैं, डिवाइड बाय जो कट ऑफ प्राइस रहेगा 453 कर दोगे तो कितना आता है, लगभग लगभग 70%। यस दोस्तों, कल के दिन की बात करें तो यही हम लोगों को 60 65 के रेंज में देखने को मिल रहा था। अभी सीधा 70% को यहाँ पे टच करते हुए देखने को मिल रहा है। अगर ऐसा ही चला तो ये आगे जाके 75 80 भी जा सकता है। देखिए ये कोई गारंटी वाली स्कीम नहीं है, 70 भी जा, मतलब अभी 70 है, ये 70 का 80 भी हो सकता है एंड 70 से 40 भी हो सकता है। वो देखना पड़ेगा मार्केट में फ्लक्चुएशन कैसे है उसके हिसाब से। बट ज़रूर हम लोग कह सकते हैं कि एक डिसेंट आईपीओ है। डिसेंट मतलब LISTING GAIN के लिए रिस्क लेने वाला आईपीओ तो ज़रूर है। वो हेल्थ केयर का इंश्योरेंस कौन सा, Star Health, yes Star Health में तो क्या 5% है, क्या जाने का वहाँ पे जाके, राइट। फिर भी एक बार अप्लाई करने से पहले, मतलब जो लास्ट डेट रहेगा चेक कर लेना वहाँ पे GREY MARKET PREMIUM क्या चल रहा है। फिलहाल का जो बाजार में जिस तरीके से भूकंप मचा हुआ है, आराम से GREY MARKET PREMIUM wipe out भी हो जाएगा। तो इसीलिए ज़्यादा GREY MARKET PREMIUM चाहिए ताकि कल जाकर अगर बड़ा गिरावट आया फिर भी वो 70% एटलीस्ट हमें तीस चालीस परसेंट के आसपास तो रुकते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो इतना तो मैं कह सकता हूँ दोस्तों आज के दिन यहाँ पे कि यस, इस आईपीओ में हम लोग जरूर विचार करेंगे। मैं सिर्फ LISTING GAIN की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म की नहीं, पहले ही स्पष्ट बोलना चाहूँगा। एंड LISTING GAIN क्यों, तो आप लोगों को पता है seventy percent grey market premium के लिए थोड़ा इतना तो रिस्क तो यहाँ पे बनता ही है, बट स्टिल आप लोगों को पता है बाजार में वॉलेटिलिटी भी बहुत है, अनसर्टेनिटीज़ भी बहुत है, तो हम लोगों ने GREY MARKET PREMIUM को जरूर फोकस में रखना है। एंड यहाँ पे एक तारीख को तो अप्लाई हम लोग नहीं करेंगे, दो या फिर जितना जल्दी हो सके तीन तारीख को हम लोग यहाँ पे GREY MARKET PREMIUM को चेक करेंगे एंड अकॉर्डिंगली हम लोग यहाँ पे अप्लाई जरूर करेंगे। अगर ये चालीस, पचास, साठ, सत्तर के रेंज में रहेगा GREY MARKET PREMIUM, सो कोई चिंता करने की बात नहीं, हम लोग ज़रूर यहाँ पे अप्लाई करने करेंगे ही ज़रूर। सो मैं आज के दिन यहाँ पे इतना तो कह सकता हूँ कि यस, LISTING GAIN के लिए हम लोग ज़रूर विचार यहाँ पे कर सकते हैं, बट फिर भी मैं अपना खुद का जो फाइनल डिसीजन रहेगा वो आप लोगों को जो मेरा अपडेट वाला वीडियो रहता है उसमें मैं आप लोगों को बता दूंगा। But yes, no doubt seventy percent premium है, इतना तो रिस्क आप लोग यहाँ पे उठा सकते हो, तो ज़रूर आप चाहो तो इसके बारे में विचार यहाँ पे कर सकते हो। स्टार हेल्थ में तो कुछ भी नहीं मिलेगा, इससे अच्छा यहाँ पे भी आप लोग चाहो तो फोकस रख सकते हो। सो आशा करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा, तो ज़रूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।